नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, आप लोगों ने ये तो पढ़ा ही होगा कि रशियन बैंक्स को स्विफ्ट से निकाल दिया गया है और उसके बाद से india russia के बीच में काफी ट्रेड भी फंस रहा था, जिसमें S four hundred missile systems वगैरह भी इंक्लूडेड थे, क्योंकि इंडिया को दो बिलियन डॉलर करीबन रशिया को देना था, जो कि कहीं ना कहीं अटक गया है। रशिया को पेमेंट हम कर नहीं पा रहे हैं। इसी बीच रशिया से हमने जो ऑयल खरीदा है उसका पेमेंट भी फंस रहा था। रशिया ने कहा कि आप युआन में कर दीजिए, इंडिया ने कहा युआन में तो नहीं करेंगे, तो फिर बीच का रास्ता डिरहम निकाला गया था। तो दोस्तों इस प्रकार से अब ये सारा का सारा जो मामला उलझा हुआ था, अभी recently Russian deputy prime minister Denis Manturov India आए थे और उसमें जो डील हुआ है S Jaishankar जी के साथ, उसके बाद ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती जा रही है। और अब india russia के बीच में जो ट्रेड है वो ना तो डिरहम में होगा ना युआन में होगा, बल्कि रूपी रूबल में होगा। तो यही पूरा का पूरा India Indian India Indo Russian trade को गवर्न करने वाला है। आप देख सकते हैं, हालांकि Denis Manturov को आए एक हफ्ते से ऊपर हो चुका है, लेकिन ये न्यूज अब सामने उभर के आ रहा है, अब जाके पता चल रहा है। तो क्या क्या पता चला है इस न्यूज में, कैसे india russia trade पूरा के पूरे रूपी रूबल में होने वाला है, आइए आज की क्लास में इसी पर चर्चा करते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े आपको बता देता हूं, pathfinder बैच 30 अप्रैल आखिरी दिन है। उसके पहले, उसके पहले हम सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको कंप्लीट सब्सक्रिप्शन दे रहे हैं। 900 से अधिक घंटे हैं जिसमें लाइव क्लास होगी, जिसमें प्रीलिम्स, मेंस, Interview हर तरीके से आपको तैयार किया जाएगा। आपको टेस्ट सीरीज भी मिल रहा है। एक्सट्रीमली लो कॉस्ट बैच है, लेकिन हाईएस्ट क्वालिटी का है। तो मेक श्योर आप इससे जुड़ जाएं। अभी टाइम है, 30 अप्रैल के बाद दाम बढ़ जाएगा, तो ये मौका अपने हाथ से जाने ना दें। जल्दी से जाएं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक में भी कमेंट मिलेगा आपको, कमेंट में भी लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, जाके एनरोल कर लें, सब्सक्राइब कर लें। इसके सिवा 13 मई को समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, जो कि एग्जैक्ट यूपीएससी पैटर्न और यूपीएससी टाइम को फॉलो करने वाला है। एंड लकी पार्टिसिपेंट्स जो रैंक 1 2 3 लाएंगे, सैमसंग टैबलेट भी जीतेंगे और साथ साथ अमेजन गिफ्ट वाउचर्स भी हैं। तो 1 लाख का प्राइस इसमें भी हमने रखा है, लेकिन बेस्ट पार्ट है जो लर्निंग। तो 13 मई के लिए एनरोल कर लें फ्री मॉक टेस्ट में। तो दोस्तों न्यूज में क्या है? न्यूज में है दोस्तों लैंडमार्क डील, जो external affairs minister Shri S Jaishankar ji और Russian deputy prime minister Denis Manturov के बीच में साइन हुआ था पिछले हफ्ते। उसके अंतर्गत कुछ चीजें जो फाइन डिटेल्स थी वो अब जाके फाइन प्रिंट सामने उभरा है। जैसे कि सबसे पहले दोनों देशों ने अडॉप्ट किया है कि हम SPFS system को एक्सेप्ट करेंगे। क्या है ये SPFS system? दोस्तों ये है service bureau of financial messaging system of the Bank of Russia for cross border payment. तो दोस्तों अभी क्या होता है, SPFS की अगर मैं बात करूं तो अभी दुनिया अगर आप देखें तो स्विफ्ट बेस्ड सिस्टम से cross-border trade करती है। जैसे कि मान लीजिए मुझे पैसे भेजने हैं आपको आपके अकाउंट में, तो मैं क्या करता हूं, अगर इंडिया के अंदर ट्रेड हो रहा, इंडिया के अंदर अगर पैसे भेज रहा हूं तो मैं आपके बैंक का आईएफएससी कोड डालता हूं और उसके बाद आपके अकाउंट में पैसे जाते हैं। वैसे ही एक स्विफ्ट कोड होता है। तो स्विफ्ट बेसिकली दोस्तों Financial Messaging System है, जो कि सिक्योर लाइन है, जिसके द्वारा जब भी इंटरनेशनल ट्रेड होता है एक बैंक से दूसरे बैंक में, अलग अलग देशों के बीच में, जैसे मान लीजिए भारत में मुझे एक्सिस बैंक से पैसे भेजने हैं कुछ किसी यूके के किसी बैंक में, है ना, तो उसके लिए मैं क्या डालूंगा, यूके का स्विफ्ट कोड डालूंगा और बीच में स्विफ्ट क्या करेगा, ये मैसेजिंग का काम करेगा कि हाँ एक्सिस बैंक के इस खाते से पैसे निकलने हैं। और मान लेते हैं यहाँ पे कोई इंटरनेशनल बैंक है, या कि थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं सिलिकॉन वैली बैंक जो अब डूब गया, उसमें पैसे भेजने थे, तो स्विफ्ट क्या करता है, वो Financial Messaging डिवाइस है, वो मैसेजिंग सिस्टम है जिसके द्वारा सिक्योर लाइन है, जिसके द्वारा मैसेज जाता है इस अकाउंट से इस अकाउंट में इतने पैसे जाने हैं। अब दोस्तों ये स्विफ्ट क्या है, कोऑपरेटिव की तरह काम करता है, लेकिन इस पर पूरा का पूरा वेस्ट का कब्जा था और इसी से रशियन बैंक्स को डीलिस्ट करवा दिया गया आफ्टर रशिया यूक्रेन वॉर, जब से वो स्टार्ट हुआ। तो उसके बाद से अब इंडिया रशियन बैंक्स को कैसे पैसा भेजे जो भी ट्रेड हो रहा है, तो उसके लिए रशिया ने क्या किया, अपना एक ऑल्टरनेटिव बना लिया SPFS, और इसको ऑलरेडी चाइना के सिप्स के साथ भी इंटीग्रेट कर लिया गया है। वैसे ही चाइना का है स्विफ्ट जैसा ही सिस्टम सिप्स है, तो उसके साथ इंटीग्रेट कर लिया है। अब रशिया चाइना में इसके थ्रू अच्छा खासा ट्रेड हो रहा है। और अब ये इंडिया ने कहा है कि हम भी SPFS system को एक्सेप्ट करेंगे, जिसका मतलब ये हुआ दोस्तों अब इंडिया से रशिया पैसा बिना किसी दिक्कत के जाएगा। वो स्विफ्ट की जो जरूरत थी वो अब जरूरत नहीं रहने वाली है। तो अब india russia के साथ ट्रेड करेगा। दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूं कि वैसे तो ये जो सिस्टम है ब्रिक्स कंट्रीज भी चाह रहे हैं कि स्विफ्ट का एक ऑल्टरनेटिव अपना बना ले। तो यहाँ पे रशिया और चाइना SPFS and CIPS integrate हो चुके हैं, तो इंडिया भी जल्दी इससे इंटीग्रेट करके हो सकता है जल्दी आपको ब्रिक्स का इक्विवेलेंट स्विफ्ट भी देखने मिल जाए। इसके सिवा दोस्तों और आपको बता देता हूं एक अनदर की एलिमेंट जो इस अग्रीमेंट का हुआ है वो ये हुआ है कि इंडिया का रुपे card और upi सिस्टम अब रशिया में इस्तेमाल किया जाएगा, और साथ ही साथ रशियन मीर card और फास्ट payment system अब इंडिया में इस्तेमाल होगा। जिसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि यू रशिया में जाके कोई ट्रेड हो रहा है तो वो बस और बस अपना upi का आपको क्या करेगा, खाली वो दे देगा कि आप स्कैन कर लो और पैसे डाल दो। ऑब्वियसली जो लिमिट्स है वो लिमिट्स फॉलो करने होंगे। तो इस प्रकार से india russia में जो ट्रेड हो रहा है इसको फर्दर कहीं ना कहीं हम एक इम्पीटस मिलेगा, एक नई शक्ति मिलेगी। और साथ ही साथ आपको बता देता हूं ये जो दोनों देश हैं जो अब तक पेमेंट इश्यूज में फंसे हुए थे, जैसा आप यहाँ पे न्यूज में देख रहे हैं कि कैसे रशिया एंड यूक्रेन के वॉर से वॉर पे ये पेमेंट इश्यूज अटक गए हैं, आईएफ वर्स्ट हिट है, एस फोर हंड्रेड मिसाइल की डिलीवरी अटक गई है। तो ये सब अब आने वाले दिनों में रिजॉल्व हो जाएगा क्योंकि दोनों देश अब SPFS system का इस्तेमाल कर लेंगे। इसके सिवा आपको बता देता हूं आरबीआई ने इतना ही नहीं, कई आप अगर देखें तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए ऑलरेडी अब जो प्रोसेस था वो प्रोसेस भी शुरू हो चुका है। तो आने वाले दिनों में आप और भी तेजी से ये पूरा इंप्लीमेंटेशन होते हुए देखेंगे। इसके सिवा आपको मालूम ही है स्पेशल रुपी वॉस्ट्रो अकाउंट्स तो बनाए ही गए हैं जिसके द्वारा भी पेमेंट सेटल हो रहा है। तो ये जो 18 अप्रैल को जो पैक्ट हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं Denis Manturov और Russian Deputy Prime Minister हैं जो, और external affairs minister S Jaishankar ji में, इनके बीच में जो जो पैक्ट हुआ है उससे ये हुआ है कि अब रशियन बिजनेस जो पैसा इंडिया में जो सरप्लस इंडियन रुपीज है वो चाहे तो इंडिया में इन्वेस्ट भी कर सकते हैं और साथ ही साथ उसको वापस रशिया रेमिट भी कर पाएंगे। तो रशिया को ये सिक्योरिटी मिलेगी। जैसा कैपिटल अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी होती है कि रुपी को आप कन्वर्ट कर रहे हैं किसी करेंसी में तो एक लिमिट तक ही कर सकते हैं, तो रशियन रूबल के साथ वो लिमिट्स काफी लिबरलाइज कर दिए जाएंगे। तो इस प्रकार से वो इजीली सरप्लस इंडियन रुपी को रूबल में कन्वर्ट करके वापस रशिया भेज पाएंगे। तो इस प्रकार से पूरा सिस्टम बन चुका है दोस्तों, जिसके द्वारा आने वाले दिनों में india russia के बीच में जो ट्रेड हो रहा है अब वो वापस से मजबूती पकड़ने वाला है। ये जो हिकअप्स आ रहे थे ये हिकअप्स कम हो रहे हैं। दूसरी बात थी कि जो india russia के बीच में जो ट्रेड गैप बढ़ रहा है वो कम करना है, तो उसका भी इलाज निकल गया है कि रशियन इंडस्ट्रीज को बोला गया आप इंडिया में ही इन्वेस्ट करें, इंडिया में ही इंडस्ट्रीज लगाएं, फैक्ट्रीज लगाएं और उससे जो गुड्स बनता है वो रशिया ही एक्सपोर्ट करें। तो इस प्रकार से दोस्तों आने वाले दिनों में ट्रेड बढ़ने वाला है। आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक कीजिएगा। इसके सिवा जल्दी से जाएं, पिन कमेंट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। pathfinder बैच केवल 30 अप्रैल तक 7999 में एनरोल कर लें। समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, 13 मई को है। नीचे के पिन कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। एनरोल करना बिल्कुल भी ना भूलें।